हेलो टीचर्स, चलिए वन बाय वन सीखते हैं कि हमें अपना वेब पर online test कैसे क्रिएट करना है। सबसे पहले हम अपने क्रोम में ऊपर यूआरएल एड्रेस में डालेंगे, जहां पर यूआरएल एड्रेस डालते हैं testmoz dot com, राइट। उसके बाद एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद हम testmoz वेब पर पहुंच जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर का बटन दिखाई देगा, बिल्ड अ टेस्ट। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका इस तरह का पेज कुछ ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने टेस्ट का कुछ नाम देना है। जैसे मान लीजिए मैं अपने टेस्ट का नाम दे देता हूँ physics PT one, right. Next मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ, like Mohit Tyagi, sorry Mohit two zero, Mohit twenty, यानी मोहित ट्वेंटी। क्रिएट टेस्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर कुछ लेफ्ट में डिफरेंट ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पर आपको ऊपर दिया हुआ है टेस्ट का नाम, उसके बाद दिया है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड पर आप जाएंगे, यहाँ पर ऐड क्वेश्चंस में जाएंगे। ऐड क्वेश्चंस में, ऐड क्वेश्चंस में जाकर आप क्वेश्चंस ऐड करेंगे, यानी ऊपर इंसर्ट में, इंसर्ट में आप देखेंगे क्वेश्चंस की वैरायटी है यहाँ पर। तो आपको क्या सेलेक्ट करना है, multiple choice, choose one type. यहाँ पर आप क्वेश्चन लिखेंगे। क्वेश्चन आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं अपने वर्ड फाइल से, यानी जैसे एक क्वेश्चन है, this cause of charging is, the cause of charging is, इसकी फिर आप ऑप्शंस डालेंगे like actual transfer of electron. मैंने यहाँ पर आंसर्स डाल दिए हैं, जैसे कुछ भी आंसर हो सकते हैं जो भी आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग है। मान लीजिए यहाँ पर भी हमारा कुछ आंसर है और यहाँ पर भी कुछ आंसर है, right. So these are the options and this is the question. Again आप नेक्स्ट क्वेश्चन ऐड करेंगे, अगेन इंसर्ट पर जाएंगे और यहाँ पर multiple choice choose one type. इसी तरह से आप अपने, अ, अकॉर्डिंग 50 क्वेश्चंस तक इसकी लिमिट है। फ्री वर्जन में आप 50 क्वेश्चंस तक ऐड कर सकते हैं। जब आप ऐड कर लेंगे तो सभी को आप जो एग्जैक्ट आंसर हैं, जो उनके आंसर्स हैं, उनको क्लिक करना ना भूलें। तो यहाँ से क्या होगा, ऑटोमेटिकली आपको रिजल्ट भी मिल जाएगा कि किस बच्चे के कितना सही है, राइट। उसके लिए आपको चेक करने की जरूरत नहीं होगी। उसके बाद आप ये सब करने के बाद पब्लिश पर जाएंगे। पब्लिश पर जाने के बाद इस तरह का पेज खुलेगा और यहाँ पर आप पब्लिश पर क्लिक कर देंगे। जैसे ये पब्लिक, पब्लिश बटन पर क्लिक करेंगे, ऊपर एक लिंक आएगा यहाँ पर, your test is published and available at. इस लिंक को आपने कॉपी, कॉपी कर लेना है, क्योंकि ये लिंक आपका बहुत काम आने वाला है। लाइक यहाँ पर आप इसको कॉपी कर लीजिए अपने वर्ड पेज पर, ये मेरे प्रीवियस लिंक्स हैं, राइट। जैसे आपने यहाँ पर इसको कॉपी कर लिया और इसको सेव भी कर लीजिए ताकि ये डिस्ट्रॉय ना हो जाए। अगेन जाते हैं, आपने फिर जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आप अपनी मर्जी से इसको एक्सप्लोर करके सेटिंग्स डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर पे, पेपर के फ्रंट में ऊपर टॉप पर आप कुछ डाल सकते हैं, like this paper consist of fifty questions और twenty questions, attempt all questions, right. नीचे आप जाएँगे यहाँ पर बॉटम में तो आप देखेंगे यहाँ पर दो सेटिंग्स हैं, यानी how much time do test taker have to complete the test, यानी कितने टाइम में उसको कंप्लीट करना चाहिए। मान लीजिए बीस क्वेश्चन है तो ट्वेंटी मिनट्स में वो कर देना चाहिए उसको। कितनी बार वो क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर सकता है, लाइक यहाँ पर आप टू भी लिख सकते हैं और वन भी। उसके बाद आपको जाना है पब्लिश में, राइट। उसके बाद आप पब्लिश में जाकर पब्लिश आपने कर दिया है, आपने यहाँ से क्वेश्चंस की क्वेश्चंस डाल दिए हैं और उनकी सेटिंग भी कर दी है, राइट। सो इस तरह से आप करने के बाद अपने उस लिंक को दे देंगे। चलिए दोबारा उस लिंक को अटेम्प्ट करते हैं। मान लीजिए स्टूडेंट लॉगिन कैसे करेगा या आप कैसे करेंगे। लेट सपोज हमने यहाँ से इसको कॉपी किया, न्यू टैब में डाला। न्यू टैब में डालने के बाद एंटर कर देते हैं उस लिंक को। उस लिंक के बाद एंटर करने के बाद दो ऑप्शन आएँगे, स्टूडेंट लॉगिन और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉगिन। यहाँ से स्टूडेंट अपना नाम लिखने के बाद टेस्ट में एंटर कर जाएगा, राइट। अपना नाम लिखेगा, मान लीजिए उसका नाम है अनमोल, राइट। वहाँ यहाँ से वो अपने आंसर्स लिखने के बाद सबमिट कर देगा। इस तरह से उसको अपना रिजल्ट खुद भी मिल जाएगा कि उसने कितना सही किया है कितना गलत। अगर आप अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं अपने बच्चों का तो आप दोबारा उस लिंक को क्लिक करेंगे और एडमिन लॉगिन करेंगे, राइट। यहाँ से आप जाएँगे, जो आपका ये लिंक है जो आपने स्टोर किया है, अभी सेव किया है, उसको दोबारा कॉपी करेंगे और एडमिन लॉगिन पर जाएँगे। देखते हैं एडमिन लॉगिन पर जब आप जाएँगे तो आप इस तरह आपको एडमिन लॉगिन मिलेगा। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डाल दीजिए अगेन मोहित ट्वेंटी, राइट। तो आप जाएँगे यहाँ से तो आपको एडमिनिस्ट्रेटिव लॉगिन में जाना है और अपना पासवर्ड डालना है मोहित ट्वेंटी, राइट। सो यहाँ से आप देखेंगे आपको रिजल्ट में जाना है। रिजल्ट में जब आप जाएँगे तो रिजल्ट में आपको मिल जाएगा अनमोल। अनमोल ने 50% स्कोर किया है और एक में से दो में से एक सही जवाब दिया है, जवाब सही दिया है। सो इस तरह आप उनके रिजल्ट को एक्सप्लोर कर सकते हैं और अपने क्वेश्चन, क्वेश्चन टेस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। Thank you all.